नमस्कार। आज हम पुरी में आयोजित Ratha Yatra के जो परंपरा है, उस परंपरा में चित्रकारों की भूमिका के बारे में बात करेंगे। जैसे हम सबको पता है कि पुरी से करीब 10 किलोमीटर दूर रघुराजपुर गांव है, जहां पे पटचित्र के कारीगर रहते हैं। वो लोग जगन्नाथ मंदिर के विभिन्न आयोजन में, विभिन्न उत्सव में अपने योगदान देते रहते हैं। और अगर मंदिर के परिसर में हम जाते हैं तो मंदिर के विभिन्न भित्तियों पर हमें पटचित्र शैली के चित्र देखने को मिलते हैं, जो प्रारंभिक से लेके कुछ विकसित स्वरूप तक हमें दिखाई देते हैं। मूल रूप से इसमें प्राइमरी कलर्स यूज होते हैं, जो मौलिक रंग कहे जाते हैं, लाल, पीला, हरा और काला और सफ़ेद, ये रंग प्रयोग किए जाते हैं। और इन रंग प्रयोग में हम देखते हैं कि जिस प्रकार से खनिज या देशज रंगों का प्रयोग होता है, वो समझना महत्वपूर्ण है। आज हम ये देखेंगे कि किस प्रकार से Ratha Yatra के समय कलाकारों के योगदान चित्रों के माध्यम से वो करते रहते हैं और इसके कुछ उदाहरण हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। पहले हम समझते हैं कि ये रथ से जुड़ी हुई जो बातें हैं वो शुरू कहाँ से होती हैं। तो ये शुरू होता है स्नान पूर्णिमा से। ये स्नान पूर्णिमा महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि यहाँ पर इस समय जगन्नाथ जी, बलभद्र जी और सुभद्रा जी अपने रत्नवेदी से, जिसको हम गर्भगृह के रूप से जानते हैं, रत्नवेदी से निकलकर स्नान मंडप पर आते हैं, जहां 108 घड़े पानी से उनको नहलाया जाता है और नहलाने के बाद शाम को उन्हें गजवेश में प्रस्तुत किया जाता है। परंपरा के अंतर्गत विग्रहों को गर्भगृह से बाहर स्थित स्नान मंडप पर लाया जाता है तथा संस्कार उपचार के उपरांत 100 घड़े, 108 घड़े पानी से उन्हें नहलाया जाता है और नए वस्त्र परिधान में बदलाव कर उन्हें हाथी वेश में प्रस्तुत किया जाता है। अब ये भक्त की वजह से ली गई एक निर्णय धार्मिक संस्कार के अंतर्गत तो नहीं आता, लेकिन इससे ये निश्चित रूप से हमें पता चलता है कि ये भगवान भक्त के लिए कैसे कैसे भेष धारण कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से जब हम आगे जगन्नाथ जी के इस स्नान के बाद उन्हें 14 दिन अणसर में रहना होता है। अणसर मतलब वो भगवान जी किसी को दर्शन नहीं देते, वो बीमार रहते हैं, उनको काढ़ा पिलाया जाता है और उनके अलग-अलग उपचार किए जाते हैं। तो इसी समय जब ये सारे उपचार किए जाते हैं तो उस समय अनेक चित्रकार जो पुरी और आसपास के गांव में रहते हैं, जैसे रघुराजपुर में, उनमें से ऐसे तीन प्रमुख परिवारों को चिन्हित किया जाता है जो यह काम संपन्न करे। तो इस कार्य को करने के लिए जो तीन परिवार हैं उनको बाढ़ के नाम से जाना जाता है, जिनको वरीयता के आधार पर स्वीकार किया जाता है। और इस परिवार के जो सबसे वरिष्ठ व्यक्ति हैं, जो वरिष्ठ चित्रकार हैं, उनको चयन किया जाता है कि वो इस काम को अंजाम दें। और ये निर्णय राजा के राजगुरु के परामर्श में पुरी के महाराज निर्णय लेते हैं एवं इस निर्णय के उपरांत चित्रकार को साड़ी तथा बंधा के संस्कार में लिया जाता है और उन्हें लाल और पीला वस्त्र दान में दिया जाता है। अब ये स्नान पूर्णिमा के दो हफ्ते पहले ये कार्य संपादन हो जाता है, ताकि जैसे ही ये दो हफ्ते उनको समय मिलता है कि ये संपूर्ण कार्य को पूरा कर सकें। तो ये जो अणसर पट का निर्माण कार्य आरंभ होता है, इसके लिए मंदिर की तरफ से उन्हें आवश्यक वस्त्र, रंग तथा कुछ आर्थिक सहायता भी दी जाती है। इस निर्माण प्रक्रिया में महिलाएं गोंद बनाने से लेके, पट बनाने से लेके और विभिन्न प्रकार के रंगों की तैयारी में चित्रकारों की मदद करते हैं, परंतु वो चित्र बनते वक्त चित्रकारों के साथ नहीं रहते। यह निर्णय, ये एक तरह से हविष्य का पालन करते हैं और उस हविष्य के समय वो किसी भी प्रकार के ऐसे खाद्य नहीं खाएंगे जिसमें प्याज, लहसुन इत्यादि का व्यवहार किया गया हो, और ना वो किसी से मिलेंगे और ना उस घर पर किसी को आने देंगे। तो जेपी दास जी बताते हैं पुरी पेंटिंग्स में कि उस समय उसको एक तरह से अणसर गृह ही कहा जाता है, जहां बाहरियों के प्रवेश वर्जित होता है। परंतु ये जो लोग काम करते हैं वो आ, इसके साथ पूरी तरह से जुड़े होते हैं और साथ में जो परिवार के लोग इस प्रक्रिया में शामिल होते हैं वो सांसारिक क्रियाओं से भी विरत रहते हैं। इसका कारण भी अनेक उनके घर में भगवान के वास करना होता है, चूँकि भगवान जी का निर्माण उस समय होता रहता है, इसलिए वहाँ पर कोई बाहरी नहीं आ सकता। और चित्रों में पारंपरिक रंगों का प्रयोग किया जाता है। जैसे हम लोग जानते हैं कि आ, उसमें मौलिक रंगों का विशेषकर प्रयोग होता है, जैसे लाल, पीला, काला, नीला, हरा हरा, तो ये सारे रंग उसमें प्रयोग होता है। और ये जितने भी रंग प्रयोग किए जाते हैं वो सारे देशज रंग हैं, इसमें किसी प्रकार के मशीनी रंगों का प्रयोग नहीं किया गया है। और यह इसलिए क्योंकि उसको अस्वच्छ माना जाता है।
तथा इन चित्रों में लाख का लेप भी नहीं लगाया जाता। सामान्यतः अगर हम पटचित्रों का अध्ययन करें तो उन पटों को कीड़ों से बचाने के लिए, उसको अलग अलग प्रकार के मौसम की वातावरण से बचाने के लिए उसके ऊपर लाख की कोटिंग दी जाती है ताकि वो उसके आयु बढ़ सके। लेकिन यह जो चित्र अणसर के लिए प्रयोग होता है उसमें किसी प्रकार के लेप प्रयोग नहीं जा किया जाता। वो इसलिए ये जो रंग होते हैं वो देखने में भी थोड़े से कच्चा लगते हैं, लेकिन चित्र बहुत ही खूबसूरत होता है। जो सूचना के आधार पर हमें जानकारी है, नारायण महाराणा एवं बूढ़ा महाराणा ये दो बाढ़ के लोग इसमें नियोजित होते हैं जो इन कृतियों को अंजाम देते हैं। जो आपके स्क्रीन पर है उसमें आप देख सकते हैं ये जगन्नाथ जी का जो अंकन हुआ है, जगन्नाथ जी चतुर्भुज के रूप में दिखाए गए हैं जिनके हाथ में शंख चक्र गदा और आ, कमल के पुष्प को दर्शाया गया है। और साथ साथ अगर आप थोड़ा सा नज़दीक में आपको ले जाऊं तो आप देखिए कि उनको पर्सनिफाई किया गया, एक तरह से मनुष्य के रूप में दिखाया गया है और उनके शरीर को काले रंग से रंग दिया गया है और आंखें गोल की जगह पूरी तरह से खुली हुई सामने की ओर देख रहे हैं। और ये जो अंकन है, ये अंकन हम लोग कहते हैं इसको उड़िया में छामू मुँह, मतलब जो सामने से देखने वाले चेहरा है। नहीं तो अक्सर आप देखेंगे कि जो चित्र बनते हैं पटचित्र में, उसमें प्रोफाइल दिखाया जाता है, वो पार्श्व से ही दिखाया जाता है। और यहाँ पर जो आप ये चित्र देख रहे हैं ये बलभद्र जी का है और दोनों को मंदिर नुमा, जो पीढ़ा नुमा मंदिर है, उस प्रकार के सिंहासन के पास बिठाया गया है, उसके सामने बिठाया गया है और ये ये भी अपने हाथ में अपने अपने आयुध लिए हुए दिखाई देते हैं। और इसी प्रकार से अगर हम देखें तो सुभद्रा जी का भी अंकन यहाँ पे दिखता है, जिनको आ, पीले रंग से बनाया गया है। तो जो मौलिक रंगों का प्रयोग देवताओं के निर्माण के बनाया जा, जो प्रयोग होता है वो यहाँ पर भी हमें देखने को मिलती है। इसके साथ साथ आप अगर अगर हम रथ को देखें तो रथ के जो निचले हिस्से हैं उसको चित्रित किया जाता है। मैं आपको थोड़ा करीब ले जाना चाहता हूँ कि इसमें किस प्रकार की कारीगरी होती है। आप ये स्पष्ट देख सकते हैं कि जो बढ़ाई है उसने व्याल की रचना किस तरह से की है और व्याल के रचना करने के बाद उसको कहाँ पे लगाया गया है ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। और फिर चित्रकार को चित्र करते हुए आप देख सकते हैं और इस चित्र को बनाने के बाद इसके स्वरूप इस प्रकार से बन जाता है। तो ऐसा नहीं है कि सारे जो हिस्से होते हैं उसमें इस प्रकार के चित्र होता है, बल्कि ऐसे भी हिस्से होते हैं जहाँ पे सीधे तौर पर चित्र बना दिए जाते हैं। तो रथों के चारों तरफ जो मंदिर की प्रकार की सजावट है वो भी हमें इसमें अगर हम देखें तो इसके साथ साथ ये जो आर्चेस हैं, अगर आप इसको देखें तो ये लक्ष्मी जी का अंकन आप देख सकते हैं। एक तरफ ऐरावत पर बैठे इंद्र और दूसरे तरफ गरुड़ पर सवार विष्णु को देखा जा सकता है। ऊपर मकर मुख का अंकन हुआ है। यह भी चित्र चित्रकार बनाते हैं और बनाने के बाद उसको इस प्रकार से ऊपर चढ़ाया जाता है और फिर वो ऐसे दिखने लगता है। ये दो पार्श्वों में इसको अंकन किया जाता है, सामने और पीछे। तो इससे ये प्रतीत होता है कि किस प्रकार से रंगों को लेके चित्रकार रथ के ऊपर या जैसे अगर हम देखें तो यहाँ पर भी ये दशावतार, भागवत पुराण एवं रामायण से लिए गए महाकाव्यों से लिए गए प्रेरणा से कुछ मूर्तियाँ बनाई जाती है जिसको रंग किया जाता है। और ये रंग होने के बाद कुछ ऐसे भी हम देखते हैं जिसमें सुर सुंदरियों का अंकन का अंकन है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह से छोटे-छोटे मंदिर नुमा निश बनाकर उसमें इसको रथ के साथ जोड़ा जाता है। जब आप इसको देखते हैं तो ये भी आप ध्यान दे सकते हैं कि ये इसी वर्ष का फोटो है जिसमें ये सारे लोग मास्क पहने हुए हैं, मतलब सोशल डिस्टेंसिंग के साथ। और <clears throat> ये सारे अंकन आप देख सकते हैं कि कितने बारीकी से ये चित्रकार करते हैं और कहीं पर भी ये अपने पारंपरिक शैली से विरत नहीं होते। और ये जो आप देख रहे हैं बॉर्डर्स यहाँ पे बना हुआ, ये भी आपको पटचित्र में देखने को मिलेंगे। तो कहने का तात्पर्य ये है कि पटचित्र के जितने भी प्रमुख तत्व हैं वो यहाँ पर भी चित्रों में हमें दिखाई दे सकता है। जैसे ये नृसिंह अवतार आप देख सकते हैं और यहाँ पे रामचंद्र जी को आप देख सकते हैं लक्ष्मण के साथ, और यहाँ कृष्ण गोवर्धनधारी देख सकते हैं। तो कई प्रकार के ये जो विषय यहाँ पे बनाए जाते हैं, जब वो पूरी तरह से बन के तैयार हो जाते हैं तो रथ बिना जब कपड़ा पहनाने से पहले या कपड़ा ओढ़ने से पहले ये एक तरीके से आपको दिखाई देता है। तो यहाँ पे आप ये समझ सकते हैं कि जो चित्रकार हैं वो बहुत बारीकी से इन सारी बातों का ध्यान रखते हैं। ये तो रही रथ की बात, लेकिन जब Ratha Yatra होता है तो यात्री आते हैं और यात्री जब आते हैं तो वो अपने साथ कुछ सोवेनिर ले जाना पसंद करेंगे। तो इसी आशय से ये कलाकार एक ठिया पेंटिंग करते हैं जिसको हम लोग कहते हैं खड़ा पेंटिंग है, और ये मंदिर के विभिन्न जो छोटे-छोटे मंदिर हैं परिसर में, जगन्नाथ पर, मंदिर परिसर में, उसको दिखाने की इसमें कोशिश किया है। अगर मैं आपको थोड़ा नज़दीक ले जाऊं तो ये आप देख सकते हैं एक कांची विजय का दृश्य है जो यहाँ पे अंकित किया गया है ऊपर, जो आ, कांची के राजा से लड़ने के लिए जब आ, महाराज आ, आग्रह करते हैं तो बलभद्र और जगन्नाथ दोनों घोड़े पर सवार वहाँ पर जाते हैं। तो इसी प्रकार से इधर अगर हम देखें तो ये दशावतार का अंकन है बीचों बीच। बिल्कुल आप देख सकते हैं कि बहुत जल्दी जल्दी रेखांकन में बनाया गया है। और उसके बाद फिर हम देखते हैं यहाँ पे अनंतशाही विष्णु का अंकन हुआ है। और ठीक उसी प्रकार से ये जो मंदिर है ये विमला मंदिर है। तो मंदिरों का भी एक सांकेतिक अंकन यहाँ पे हम देख सकते हैं। यह वानर सेना है जो जा रहा है रामायण के अंतर्गत जो राम सेतु बनाने के लिए। और अगर ऊपर आप देखें राम और लक्ष्मण युद्ध करते हुए रावण से दिखाई देते हैं। तो आप देख सकते हैं। और ये जो जैसे इसके मध्य में आप देख सकते हैं कि शिखर नुमा मंदिर के अंदर रत्न सिंहासन पर भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा तीनों स्थापित हैं। बाएं तरफ शिवजी हैं और दाहिने तरफ ब्रह्मा जी को दिखाया गया है। ठीक उसके नीचे आप देख सकते हैं यहाँ समुंदर को मछली के माध्यम से सांकेतिक रूप से दिखाया गया है। और ये जो चंदन यात्रा है यहाँ इसको दर्शाया गया है। बीचों बीच सिंहद्वार का अंकन है और साथ में Ratha Yatra का। और इसी प्रकार से अगर आप देखें तो समुच्चय मंदिर का और अलग-अलग उत्सवों का अंकन एक ही जगह इसमें दिखाई दे सकती है। तो अनेक सारे जो परंपराएं हैं उनका निर्वाह कैसे किया जाता है और साथ ही किस तरह से चित्रकारों की भूमिका इसमें अहम होती है। पटचित्र जो कई सौ साल से यहाँ पे प्रचलित है उसका भी एक बड़ा भारी योगदान Ratha Yatra में रहता है। धन्यवाद।